नमस्ते मेरा नाम डेविड है और आप दिललन टॉप देख रहे हैं पटना पिछले कुछ दिनों से चर्चा में हैं बाड की वज़ा से चर्चा में हैं लेकिन 29 सितंबर को यहां से एक खबर आई पुर्व मुख्य मंत्री लालू प्रसाद यादों के घर से एसवरिया राय जो उनकी बहु है वो मीडिया के सामने आई उन्होंने अपने सासु माँ पर और अपनी जो नानद है उन पर आरूप लगाया प्रतार्णा का उन्होंने बहुत सारी बाते कही उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें खाना तक नहीं दिया जाता था मतलब कीचन में जाने की अनुमती नहीं थी उन्हें मायके से खाना मंगाना पड़ता था और भी बहुत सारी बाते उन्होंने कहीं है इस सारे मुद्धों पर चर्चा करेंगे लेकिन उससे पहले ये वीडियो देख लेते हैं अब बताओ ना कि इतना बड़ा घर है, खाना देने में क्या दिक्कत हो रहा है? पानी लेने के लिए क्या दिक्कत हो रहा है? तो छोटा चीज है, लोग तो लोगों के, मतलब, they are the lawmakers, they are breaking the basic human right मेरे घर से खाना आता है और उसके बाद मेरे कोई नीचे से आके खाना लेना पड़ता है यहां से में को किचिन में जाने नहीं देते हैं यह पिछले दफ़ा वरोते हुए निकली थी कहा जाराता है तो आज हद पार कर दी है हाँ क्यूंकि हम लोग भी चाहते हैं कि मेरे फादर-in-law आ जाए और बैट के बात हो तो सब ठीक हो जाए मेरे फादर-in-law बहुत ठीक कर सकते हैं चीजे लेकिन मेरे फादर-in-law हैं नहीं आप है पर आज वाले में उनको शायद उधर थे तो उनको दिखा नहीं और हमको भी मिल नहीं पाए क्योंकि इस मुद्धे पर बात करने के लिए हमारे साथ है अविनास राय आखिर यह मामला है क्या पूरा यह मुद्धा पिछले कई दिनों से चल रहा है अश्वर्या राय और तेजप्रता प्यादव के शादी का उतके तलाक का और यह बहुत लंबे अरसे से जब से शादी होई शादी के दस महीने भी उनके पूरे नहीं हुए थे उसके बाद ही तेजप्रता प्यादव ने कोर्ट में तलाक की अरजी दाखिल की तेजप्रता का मेल नहीं हो सकता इसलिए हमें फ्रछा हिये यह बात तो पहले से पता होगी ने शादी से पहले से पता ने फिर ऐसा क्या हो कि तीन-चार महिने में अपनह बता चंद्रिका राय के जो पिता याने की एश्वर्या राय के जो बाबा है वो दरोगा राय वो बिहार के मुख्यमंत्री रह चुके हैं तस महीने तक मुख्यमंत्री रह थे करीब करी और जो लालुयादों आज जिस हालत में हैं मतलब जितने बड़े नेता हुए उसके पीछे की दरोगा राय तो दरोगा राय और याहऑ वो ऑबुरसरो के बहुत आपस में अच्छी जमती थे अब यह हुआ कि इन दोनों का जो सियासी चिजह थी सियासी थी तौर पे दरोगा राय करें दरोगा राय के नहीं रोगा राय बेटे जन्रिका उनको उनका बहुत लगा हो था तो वो चाहते थे कि एक तो शादी अच्छी हो जाए और दूसरे इस शादी से जो सियासी रिष्टे हैं वो और ज्यादा मजबूत हो जाए तो इसके लिए इन लोगों ने शादी की थी तेजपरता फाला कि उस समय भी नहीं मान रहे थे उस समय भी करना चाहते हैं वह कभी व्र현दा मुन में बासुली बजाते हुए दिख जाते हैं कभी शीव के ओतार में दिख जाते हैं तो धार्मी कारें अमने के यहीं कुकि सियासी मजबूरियां थी और वह अपनी मां के भिलत ले नहीं जितना उनको पसंद करती हैं उतना ही तेज- समझें कि ये पारिवारिक विवाद से जादा एक सियासी विवादा बन गया है और इसके शुरुवात आप देख सकते हैं 2001-2002 से मीशा भारती अभी जो राजनीत में सक्रिय लोग हैं मीशा रालुयादो के लालुयादो रहे उनके पतनी रावडी दे भी रही उसके बाद मी पतनी रावडी देवी को मुख्य मंतिरी बना देते हैं उस समय मीशा भारती को उम्र मातर 23 साल होती है और पतना के सियासी हलकों में ये चर्चा होने लगती है कि अब मीशा भारती मुख्य मंतिरी बनना चाहती है यानि आज से ये 15-20 सल करीब 20 सल कुरानी बात है कि वो चाहती है मीशा भारती कि मैं मुख्य मंतिरी बन जाओं और तब ल तो तेजप्रताफ यादो हैं राबडी देवी के करीबी, उनके लाटले हैं क्योंकि छे बेटियों के बाद हुए तो जाहिर मा और बड़े बेटे का प्रेम्त है, तेजस्वी यादो हैं लालु यादो के करीबी, लालु यादो के हर बात तेजस्वी मानते हैं, तेजस्वी का पद दिया गया और उतना ही नहीं जब डिप्टी-CM का पद भी गया उनका जब जडियू और आर्जडी का गठ बंधन टूटा जब फिर से नितीश कुमार सत्ता में आए बीजेपी के साथ विपक्ष के नेता की भूमिका दे दी इनको यह तो 2015 की बात थी मिशा भारती को राजसाभा बेजा जाते थे कि राबडी देविको राजसाभा संसत बनाया जाता है ब्हेजा जाता हैंको तो उन्हें लुटीयन जोन में बंगला मिल जाएगा चुकि वो पूर मुख्यमंत्री भी रही है, मिसा भारती को बंगला नहीं मिलना था, लेकिन मिसा भारती दिल्ली में सक्री राइनीत करती, इसलिए मिसा भारती को वो पोश्ट दे दी गई, और इससे भी पहले चलिए, अगर आप 2019 के लोग सबर चुनाओं के हम बात करते हैं तो सीट बटवारे को लेकर के, दोनों भायों के बीच जो खिचाओ था, वो बहुत साफ साफ नजर आ रहा था, इसका असर जो है कि देखिए कि रिजल्ट पे भी पढ़ा, एक भी सीट जो है, एक भी सीट नहीं जीत पाए, और इवन सोचिए कि तेजपरताप्यादों के स असर को तेजस्वी टिकट दे रहे हैं, कहरें कि नहीं, वो वहीं से लड़ेंगी, यह थोड़ा सा अजीब था, वो समय की, बहुत अजीब था, इसका सीधे सीधे खिचाओ दिख रहा था था न, तेजपरताप और तेजस्वी के बीच में, तेजस्वी नहीं चाहते थे कि मिसा भारती चुनाओ लड़े, वो तो वहां से पाटली पुतर से भी नहीं चाहते थे कि चुनाओ लड़ने की बारिवार में ही लोग एक दूसरे को काटने में लगे हैं, क्योंकि वहां पे दो धुरूर अब साफ तोर कर नजर आ रहा है, कि आप देखिए कि मतलब यह देखा जा रहा है, वहां पे सियासी गलियारों में, कि इन दोनों के भी ठीक तो सब कुछ नहीं है, जाहिर है, यह पहले से बाते चली आ रही है, कि ठीक नहीं है, दोनों आपस में लड़ रहे हैं, चुनाओ के दवरानी एकदम खुलकर के सामने आ गया था, फिर यहां से राजनीती जो है, खास दोर से, लालू प्रसाद यादो के परिवार के राजनीती, वो किधर जाएगी? लालू प्रसाद यादो फिलाल जेल में है, चारा गोटाले में उम्रकाद की सजा काट रहे हैं, और तेजस्वी को हों या तेजपरताफ हों सबको उम्मीद थी कि वो बाहर आएंगे परोल पे छुडाने की, जमानेत पे छुडाने की कोशिश की जाएगी, नाकाम रही है कि या चारे कि अगर लालू यादव बाहर खुड़े तो शायद कुछ सब कुछ ठीक हो ज़िए था, उलौर श들이 पे शावन जाए फिला गोटालावही, जक्ज सिंग जाटावरे में में disrupt मेंगे से जग्धारं संग और बड़े बड़े नेता है, वह अलग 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 वारा जस्वी के नंत्रतों पे सवाल उठा रहा है,- लेकिन सब कह रहा है कि लालू-्यादों रहेंगे तो हम बात मान जाएंगे, लालू-्यादों की गयर्मझूद्गी न, इनके सियासी करियर को भी बड़ा नुकसान पहुचा रही है और इनके जो पारिवारिक जीवन है, जिसमें दो भाईयों के बीच अन्मन की जो कहानी सामने आ रही है वो भी बड़ा नुकसान पहुचा रही है कुछ दिनों पहले एस्वरियर आए कि एक तस्वीर आई थी वीडियो आया था कि वो रोती हुए घर से निकली थी उसके बाद ही ऐसे कयास लगाया जा रहे थे कि कुछ तो जो है कि बहुत गड़बर चल रहा है और आज वही हुआ कि वो प्रेस के सामने आई और उन्होंने अपने बाते बताई लेकिन आप देखें तो आने वले टाइम में बिहार में चुनाओ होने हैं इस सब का कितना असर पड़ेगा उस पे जाहिरत 2019 का रिजल्ट हम सब के सामने है कि तेजप्रताप यादव अपनी दो सीटों के लिए अपने भाई से लड़े उन्होंने कहा कि मैं अलग लालूरावडी मोर्शा बनाऊंगा ऐलान कर दिया उन्होंने बाकायदा उनके अपनी पार्टी के खिला ने आरोप लगा लगा ने सिधे सिधे रावडी देवी पैणाओ लगा रही है सीधे मीशा भारती पैर अरूप लगा रही है कि मुझे किचन तक में नहीं कुस्ने दिया जाता मैं अपने माएके से खाना मंगा हैं और लालू यादव होते तो ठीक हो जाता आर्तेजवि च मिशली बारस या की एंन Sum कि तो फोटो यहां जो दिंद कर chili तो सब आश्वरय ने किया है यह क Advis सब luc गानून करें तो प्रतारणति कानून के कुछ करें कर वह प्रताना कार बलous परोप आधिस उन्हों करेगी और ऐसा नहीं है कि यह कारिज कर दें कि पुलिस मेरा मुकदमा नहीं लिख रही है क्योंकि इतने कमजोर परिवार की नहीं है वह एक बिहार के पूरु मुख्यमंत्री की नातिन है एक विधायक की बेटी है लालू यादों की बहु हैं परिवार की बहु है अगर करिवार के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है चंड्रिकार्राय के परिवार से परिवार से भले जघडा हो लेकिन टेजस्वी का और चंड्रिकाराय रहा है उनको बहुत अच्छा सी थे कह रहा है कि मेरे प्रता जी की सीठ हो उसको लड़ना चाहिए Mering को मैं लड़ने तो मैं लड़ूंगा चंद्रिका राय होते कौन है लडने वाले तो यह तो मतलब लंबा परीवार का सियासी ड्रामा रहा है अश्वारय राय रहते हुए आरोप लगाते हुए नजर आती है लेकिन अस्वारय राय उसी परिवार में दो लोह को बक्ष भी देती है तेजस्व कि तेजस्वी और तेजप्रताप या मीशा भारती जो है इस मामले में क्या बयान देते हैं उनका क्या कहना है कि इस वरिया के आरोप कितने सही हैं कितने जूटे हैं जो भी होगा ललन टॉप आपको बताता रहेगा